नमस्कार दोस्तों, Subhash Ki Baat में आपका स्वागत है। छत्तीसगढ़ के लिए एक बड़ी बात यह है कि छत्तीसगढ़ में आदिवासी मुख्यमंत्री जो है वो शपथ ले रहे हैं और पहली बार ऐसा हो रहा है कि एक आदिवासी मुख्यमंत्री जो बहुत सहज सौम्य है उनको लेकर किसी प्रकार की कोई कंट्रोवर्सी नहीं है। भाजपा ने उनको आ, नेता के रूप में जो उनका विधायक दल है उसने चुना है और केंद्र की इच्छा के अनुरूप वो चुने गए हैं। तो विष्णुदेव साय मुख्यमंत्री पद की शपथ लेंगे। इसमें प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी, इसमें गृह मंत्री अमित शाह सहित बहुत सारे लोग इसमें शामिल होंगे। बीजेपी लगातार तीनों राज्यों में उन्होंने अपने मुख्यमंत्री के जिस तरह से नाम डिक्लेयर किए, उनमें अगर हम विष्णुदेव साय की बात करें तो वो एकदम चौंकाने वाला नाम नहीं था, सूची में कहीं ना कहीं था। हम जब आदिवासी जनजीवन, उनकी सरलता, सौम्यता, उनके जल जंगल जमीन की बात करते हैं तो मुझे पूनम बासन की एक कविता याद आती है। नमक हमेशा नमकीन नहीं होता, नमक तुम्हारे लिए स्वादिष्ट खाना बनाने वाला पदार्थ मात्र है। तुम्हारे रसोई घर में इसकी भरमार होती है। मेरी देह के पसीने की गंध में भी तुम्हें नमक का खारापन लगता है। मुझे चूम कर भी तुम बता सकते हो नमक का स्वाद। नमक तुम्हारे लिए उतना ही जरूरी होता है जितना दाल चावल। ठीक इसके विपरीत हमारे लिए नमक उतना ही जरूरी है जितना जल, जंगल, जमीन। नमक हमारे लिए स्वाद बढ़ाने वाली चीज नहीं, बल्कि एक बहाना है तुम तक पहुंच पाने का। हमारे यहाँ नमक की खेती नहीं होती, वरना उगा लेते बोरा भर नमक धान की तरह। नमक की लत ने हमें भी व्यापार करना सिखा दिया। झोला भर टोरा, महुआ, अमचूर, चिरौंजी के बदले तुम्हारा एक सोली नमक स्वाद बदल कर रख देता है मुंह का। तुम्हें नमक की कीमत का अंदाजा नहीं है, क्योंकि तुम्हारी दुनिया में नमक ही नमक है, सस्ता और सुलभ, पर हमारी पहुंच से आज भी हजारों किलोमीटर दूर है नमक की सोली भर नमक कमाने के लिए हमारे कंधे उठाते हैं कांवड़ भर सपने, खोदते हैं पताल भर गोदी अंधेरी पगडंडियों की पाटने के लिए, लगाते हैं मील का पत्थर अपनी आदिम सभ्यता छुपाने के लिए, ताकि खिसक सके दो चार किलोमीटर और सूरज की सीध में। बावजूद नमक का स्वाद हमेशा नमकीन नहीं होता कि नमक का स्वाद कभी-कभी पाँव के छालों की टीस जितना कीमती और कभी-कभी बंदूक की गोली से निकलने वाले बारूद की गंध जैसा तीखा तो कभी-कभी आंखों की पुतलियों पर दम तोड़ चुके कुछ सफ़ेद ख्वाबों से भी फीका होता है। नमक की आज़ादी के लिए लड़ी थी एक लड़ाई, सोचती हूँ चुपके से इनके कानों में किसी ऐसी ही लड़ाई का प्रारंभ का बिगुल फूंक दूं क्या, ताकि जान सके ये कि नमक का असली स्वाद क्या है। दरअसल दोस्तों, ये जो कविता है ये आदिवासी जनजीवन से जुड़ी कविता है और जो हम छत्तीसगढ़ में रहते हैं, जहाँ पे 32% आदिवासी रहते हैं, जो जनजाति समुदाय है, जो बहुत सरल सीधे हैं, जो बस्तर में हैं, जो सरगुजा में हैं और बड़ी संख्या में, और कुछ जगह और भी हैं राजनांदगांव जिले में, पर 29 सीटें हमारे यहाँ आदिवासी जनजाति समुदाय के लिए आती हैं और उनमें से यदि कोई मुख्यमंत्री बनता है तो ये निश्चित रूप से इस राज्य के लिए, क्योंकि हमारा पड़ोसी राज्य जो झारखंड है, वहाँ पर अगर हम देखते हैं तो लगातार एक आध दो को छोड़ दें तो वहाँ आदिवासी मुख्यमंत्री बनाने की कवायद होती रहती है। अगर हम पूर्ववर्ती मध्य प्रदेश की बात करें 1956 से लेकर आज तक, तो अगर एक आदिवासी जो थे नरेश सिंह, वही जो सारंगढ़ से थे वो बने थे। तो ये कहीं ना कहीं बात है। अगर हम मैं अपने समय के महत्वपूर्ण कवि विनोद कुमार शुक्ल की कविता, जो छोटी कविता है, उसकी बात करूं, जितने सभ्य होते हैं उतने अस्वाभाविक आदिवासी, जो स्वाभाविक हैं उन्हें हमारी तरह सभ्य होना है, हमारी तरह अस्वाभाविक। जंगल का चंद्रमा असभ्य चंद्रमा है। इस बार पूर्णिमा के उजाले में आदिवासी खुले में इकट्ठे होने से डरे हुए हैं और पेड़ों के अंधेरे में दुबके विलाप कर रहे हैं, क्योंकि एक हत्यारा शहर की बिजली की रोशनी से जगमगाता हुआ सभ्यता के मंच पर बसा हुआ है। विनोद कुमार शुक्ल की ये जो कविता है, दरअसल आदिवासियों की निश्चल और साफ सुथरी जिंदगी का जो ये बखूबी बयान करती है। तो हम बात कर रहे थे आदिवासी मुख्यमंत्री होने पर छत्तीसगढ़ के जनजाति समाज को एक नई दिशा मिलेगी। आदिवासी बाहुल छत्तीसगढ़ को उसके स्थापना के 23 साल बाद ऐसा जनजाति मुख्यमंत्री मिला है जिसके जमीन से जुड़े आदिवासी होने पर कोई सवाल नहीं है। इसके पहले ऐसा नहीं है, अजीत जोगी भी बने थे 2000 से 2003 तक, पर उनको लेकर बहुत सारे सवाल थे, कोर्ट कचहरी थी, कटघरे में खड़ा कर किया गया था उनको, और वो एक अलग विषय है। पर अभी विष्णुदेव साय को लेकर ऐसा कोई सवाल नहीं है। 2023 विधानसभा चुनाव में शानदार जीत के बाद भाजपा विधायक दल ने पार्टी के वरिष्ठ नेता विष्णुदेव साय को अपना नेता चुन लिया। इस तरह इस प्रदेश की कमान का में एक आदिवासी नेता के हाथों में सौंपने का ख्वाब जो था वो पूरा हुआ है। विष्णुदेव साय बेहद सौम्य, जमीनी समझ रखने वाले सुलझे हुए आदिवासी नेता हैं।
उनके पास पंच से लेकर केंद्रीय मंत्री रहने का अनुभव है। शासन की के साथ ही संगठन में भी वे दो बार भाजपा प्रदेश अध्यक्ष रह चुके हैं। इस तरह हम कह सकते हैं कि एक ऐसा नेता जिसका किसी तरह से विवाद से नाता नहीं है, जिसे शासन और संगठन दोनों में रहकर काम करने का बड़ा लंबा अनुभव है, ऐसा नेता छत्तीसगढ़ की कमान संभाल रहा है। ये इस प्रदेश की तासीर के साथ भी फिट बैठता है। साय ने चुनाव के दौरान किए गए वादों को पूरा करने के लिए कमर कस ली है। उन्होंने पहले ही कह दिया है कि मुख्यमंत्री के तौर पर मैं अपनी सरकार के जरिए प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की गारंटी को पूरा करने की कोशिश करूंगा। उन्होंने कहा है कि आवास योजना के हितग्राहियों के लिए अठारह लाख अठारह लाख आवास स्वीकृत करना नई छत्तीसगढ़ सरकार का पहला कदम होगा। जशपुर जिले में जन्म लेकर जनसेवा करते हुए कई भूमिकाओं की जिम्मेदारी का उन्होंने निर्वहन किया। विष्णुदेव साय, जैसा मैंने कहा कि बहुत सहज नजर आते हैं। यहाँ के आदिवासियों की लगभग बयालीस उपजातियां हैं। इनमें गौड़ जो है, गोंड जो है सबसे बड़ा समूह है जो प्रदेश में सर्वत्र पाए जाते हैं। इसके पश्चात कंवर, हलबा, उत्तरा, उरांव, बींजवार प्रमुख बड़े आदिवासी समूह हैं। प्रदेश के बैगा, अबुझमड़िया, कमार, बिरहो और पहाड़ी कोरबा विशेष पिछड़ी आदिवासी जनजाति जो कि प्रकृति के करीब रह के अपना जीवन यापन करती हैं। इन जनजातियों के जीवन में सकारात्मक बदलाव का समय आ गया है। माना जा रहा है कि लोकसभा चुनाव के चलते बीजेपी ने छत्तीसगढ़ चुनाव के दौरान आदिवासी वोटर को साधने के लिए कई बड़े ऐलान किए थे। इसके बाद विष्णुदेव साय को मुख्यमंत्री बनाया है। बीजेपी ने एक सोची समझी रणनीति के तहत ये किया है। विष्णुदेव साय छत्तीसगढ़ की राजनीति का बड़ा आदिवासी चेहरा है। इस चेहरे की बदौलत पार्टी ने ओडिशा, मध्य प्रदेश में मौजूद बड़े आदिवासी वर्ग को साधने की योजना बनाई। भाजपा ओडिशा के आदिवासियों को लुभाने के लिए पहले ही एक आदिवासी द्रौपदी मुर्मू को राष्ट्रपति जैसे सर्वोच्च पद पर बिठा चुकी है। आगे की बात से पहले सीएम विष्णुदेव साय के बारे में जान लेना चाहिए कि उनका किस तरह का नाता है। छत्तीसगढ़ की कुनकुरी इलाके के कांसाबेल से लगे बगिया गांव के वो मूलतः निवासी हैं, किसान हैं। प्रदेश में आदिवासी समुदाय की आबादी सबसे अधिक है और वो इसी समुदाय का प्रतिनिधित्व करते हैं। उनकी गिनती रमन सिंह के करीबी लो, लोगों में होती है और यही वजह है कि डॉक्टर रमन सिंह की सहमति या कहना चाहिए कि कहीं ना कहीं उनका वरदहस्त इनको प्राप्त था और वो विधानसभा अध्यक्ष के रूप में जब रहेंगे तो निश्चित रूप से अपने पसंदीदा आदिवासी नेता के को मुख्यमंत्री के रूप में जब वो जवाब देंगे तो कहीं ना कहीं वो उनके लिए सहायक होंगे। 1989 में अपने गांव बगिया से पंच पद से राजनीतिक जीवन की शुरुआत करने वाले विष्णुदेव साय 1990 में निर्विरोध जो है सरपंच निर्वाचित हुए। इसके बाद तपकरा से विधायक चुनकर आए। 90 से अंठानवे तक वे मध्य प्रदेश विधानसभा के सदस्य रहे। इसके बाद 99 से वे तेरहवीं लोकसभा के लिए रायगढ़ लोकसभा क्षेत्र से सांसद निर्वाचित हुए। इसके बाद बीजेपी ने उन्हें 2006 में पार्टी का अध्यक्ष बनाया। विष्णुदेव साय 2020 में भी बीजेपी के प्रदेश अध्यक्ष रह चुके। सांसद और केंद्रीय मंत्री भी वो रहे। संघ के करीबी नेताओं से उनकी गिनती, मतलब उनके साथ उनका बहुत लगाव भी है और उनकी गिनती संघ के करीबी नेताओं में होती है। विष्णुदेव साय इसी मजबूत प्रोफाइल की वजह से हमको लगता है कि पार्टी में उनको बड़ा पद दिया गया है। अच्छी बात यह है कि जनजाति क्षेत्र में मुख्यमंत्री चुने जाने से वे आदिवासी इलाकों में जो चुनौतियां हैं, परिस्थिति और मनोभाव है, उसको समझेंगे और जनजाति समाज आ, के बीच में जो हम, मैं जिस तरह की कविताएं पढ़ रहा था, जिस तरह का हम देखते हैं कि जल जंगल जमीन की लड़ाई में अगर हम बस्तर की बात करते हैं तो वहाँ एक माओवाद से या नक्सली समस्या से वो जूझ रहे हैं, दूसरी तरफ पुलिस फोर्स से। अगर हम सरजुगा सरगुजा की बात करते हैं तो वहाँ पर तो नक्सलवाद कम हुआ है, पर वहाँ एक अलग तरह की चुनौती है। छत्तीसगढ़ में अगर हम देखते हैं कि धर्मांतरण एक बड़ी चुनौती है जिसको लेकर काफ़ी मुद्दा उठा है, आरक्षण एक बड़ी चुनौती है, और ऐसे अगर छत्तीसगढ़ देखा जाए तो एक शांत प्रदेश है, जैसे कि विष्णुदेव साय हैं, वैसा ही अगर मुझे लगता है कि एक बड़ी बात है कि जनजाति वर्ग के लोगों को ऐसे अवसर कम मिलते हैं, पर यदि विष्णुदेव साय को मुख्यमंत्री बनाया गया है तो हमको लगता है कि जो हमारे राज्य में जनजाति हैं, जिसके लिए बहुत सारी योजनाएं, विभाग भी है, आयोग भी है, उनके लिए कहीं ना कहीं एक नए द्वार खुलेंगे और वो जो बहुत सारे मेहनत कश होते हैं, कम में अपना गुजारे करते हैं, और वो लोग बेहतर तरीके से अपने जीवन को आगे लाएंगे। जो अबुझमाड़ अभी तक अबुझ है उसको कहीं ना कहीं वहाँ से लोगों को निकाला जाएगा। जो बुनियादी सुविधाएं शहरी जनजीवन में रहने वाले लोगों को मिलती है, वो सारी सुविधाएं जो हैं वो आदिवासी क्षेत्र में रहने वालों को मिलेगी। आदिवासी इलाके में विकास के लिए अलग से योजना पर विचार भी होगा और अगर कहीं जल जंगल जमीन को बचाते हुए औद्योगिकरण किस तरह से किया जा सकता है और उसमें आदिवासियों का किस तरह से रोल हो सकता है या उनका पुनर्वास हो सकता है, ये भी देखेंगे, क्योंकि आदिवासी प्रकृति के सबसे नज़दीक हैं, उन्हें जंगल प्यारा है, तो वो जल जंगल जमीन की बात करते हैं तो उनका जो उनके संसाधन हैं <clears throat> जिसका बहुत तेज़ी से दोहन हुआ है, उसको कहीं ना कहीं वो समझेंगे और आदिवासियों के लिए विकास की एक नई राह वो गढ़ेंगे, ये हम हम उम्मीद करते हैं। तो छत्तीसगढ़ के लिए एक महत्वपूर्ण दिन है कि विष्णुदेव साय प्रदेश के मुख्यमंत्री के रूप में शपथ लेंगे। उनके साथ बाकी मंत्रिमंडल के साथी भी होंगे जो अलग-अलग क्षेत्रों से आते हैं और हम देखेंगे कि नई सरकार किस तरह से आदिवासियों के हित में काम करती है। नमस्कार।